हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत खास वीडियो होने वाली है। यदि आप KVS PRT परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो देखिए KVS परीक्षा के यहाँ पे हम लोगों के सामने नोटिफिकेशन के साथ साथ यहाँ पे हम लोगों को ये भी पता चला कि KVS के जो PRT का सिलेबस है ये यहाँ पे चेंज हो गया है। तो देखिए अब आप लोग इतने कम समय में कौन से रिसोर्सेज को यहाँ पे फॉलो करें, इसके अलावा जिस तरीके से हमें सब्जेक्ट कंसर्न का सिलेबस दे रखा है कि ईवीएस में आपको थीम ऑफ ईवीएस पढ़ना है जो कि क्लास फर्स्ट से लेकर क्लास फिफ्थ तक का आपका सिलेबस होता है, तो क्या हमें इतना ही कंटेंट पढ़ना है? तो देखिए ये सभी चीज़ों पे आज की वीडियो होने वाली है। यदि आप KVS PRT परीक्षा की तैयारी अभी करना शुरू कर ही रहे हैं तो इस वीडियो को आप लोग स्किप मत करिएगा। इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को एक आइडिया लग जाएगा कि आपको कौन सी चीज़ें कहाँ से प्रिपेयर करनी है और साथ ही साथ किस तरीके से अपनी तैयारी शुरू करनी है। तो देखिए KVS PRT परीक्षा की अगर मैं बात करूं तो ये जो आपकी परीक्षा है ये आपकी 180 अंक की परीक्षा है। इस बारी जो आपकी परीक्षा होने वाली है रिटन मोड में, ये आपकी 180 अंक की आपकी परीक्षा होने वाली है। साथ ही साथ इस परीक्षा में आपका दो सबसे ज़्यादा मेजर सेक्शन रहने वाला है। एक ये हमारी जो पैडागॉजी है यानी कि शिक्षा शास्त्र है, और इसके अलावा जो दूसरा आपका सेक्शन रहने वाला है जो सबसे मेजर है वो यहाँ पे आपका सब्जेक्ट कंसर्न। अब देखिए यहाँ पे पैडागॉजी का एक फिक्स सिलेबस दिया गया है। अब देखिए पहले भी KVS की परीक्षा में पैडागॉजी पूछा जाता था, पर वो पहले आपका 20 अंक का पूछा जाता था और उसका भी एक फिक्स सिलेबस होता था। तो देखिए मार्क्स वेटेज के अनुसार ये थोड़ा कम होता था, बट अब इस बारी KVS की सिलेबस के अंदर जो हमें पैडागॉजी बोला गया है वो पूरा 60 मार्क्स का बोला गया है। और आप देख सकते हैं कि 180 में से पूरे 60 मार्क्स का तो सिर्फ आपका पैडागॉजी पूछा जाएगा। तो देखिए ये कहाँ से प्रिपेयर करें, क्या ये पैडागॉजी आपकी सीटेट की पैडागॉजी जो हम करते हैं वो आपका इनफ होगा? तो मैं सबसे पहले आंसर दूंगी नहीं। तो देखिए यहाँ पर आपको एक फिक्स सिलेबस दिया गया है। अगर आप लोगों ने सिलेबस डाउनलोड नहीं किया तो इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। आप टेलीग्राम ग्रुप में जाइए, आप वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कीजिए। अब देखिए यहाँ पे ये जो पैडागॉजी है इसके अलग-अलग सेक्शन बना के एक इसका फिक्स सिलेबस दिया गया है। अब मैं यहाँ पे आप लोगों के लिए ये जो आपके नोट्स रेडी कर रही हूँ इसमें मैं पैडागॉजी कहाँ से प्रिपेयर कर रही हूँ, तो देखिए इसके लिए मैं आप लोगों की जो एनआईओएस की जो डीएलएड की बुक है इनका मैं कंटेंट यहाँ पे देख रही हूँ। और उस कंटेंट में अब देखिए एनआईओएस के तो आप कहेंगे कि इसकी तो कई सारी किताबें हैं और कई सारा बहुत मेजर आपका सिलेबस है, तो इतने कम टाइम में क्या हम एनआईओएस की बुक यहाँ पे प्रिपेयर कर पाएंगे? तो आपको पूरी बुक नहीं प्रिपेयर करनी है।
जो आपको एक फिक्स सिलेबस दिया गया है उस फिक्स सिलेबस के अनुसार आपको यहाँ पे चीज़ें रेडी करनी है। आप यहाँ पे कुछ डेमो देख सकते हैं, ये नोट्स यहाँ पे बनना रेडी हो गए हैं। लगभग अभी इनको बनने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, आप मान के चलिए कि 10 से 15 दिन में ये सारा का सारा कंटेंट आपके लिए यहाँ पे रेडी हो जाएगा। और स्क्रीन में आपको ये नंबर दिख रहा है अगर आप ये कंटेंट चाहते हैं। इसके अलावा आप खुद से भी नोट्स बना रहे हैं तो आप इस तरीके से अपना कॉन्टेंट तैयार करने लगिए। अभी देखिए, अभी मार्केट में ऐसी कोई बुक नहीं आई है जिसमें आपको ये सारी चीज़ें कंबाइल करके एक जगह पे मिल जाए, क्योंकि सिलेबस अभी चेंज हुआ है। सिलेबस आए हुए अभी लगभग हफ्ता भर भी नहीं हुआ, तो अभी मार्केट में ऐसी कोई बुक है भी नहीं कि आप लोग कोई बुक खरीदेंगे और वहाँ से आपको कंटेंट मिल जाएगा। आप लोगों को अपनी तैयारी खुद ही करनी है, सबसे पहले आप लोगों को ये पता होना चाहिए। तो देखिए, सबसे ज़्यादा अभी फोकस आप यहाँ पे पैडागॉजी में करिए, क्योंकि 60 मार्क्स के आपकी पैडागॉजी आ रही है। इसके बाद अगर मैं सब्जेक्ट कंसर्न की बात करूँ तो इसमें आपका यहाँ पे इंग्लिश भी पूछा जा रहा है, यहाँ पर हिंदी भी पूछा जा रहा है, यहाँ पे आपका मैथ्स भी पूछा जा रहा है और यहाँ पे आपका ईवीएस भी पूछा जा रहा है। और सबसे अच्छी बात क्या है कि इंग्लिश और हिंदी का तो एक फिक्स सिलेबस आपको यहाँ पे दे रखा है, आप उस सिलेबस को पढ़िए। यहाँ पे 20-20 नंबर आपका हिंदी और इंग्लिश की, इसके लिए आप ल्यूसेंट की या अरिहंत की बुक ले सकते हैं हिंदी के लिए। इसके अलावा इंग्लिश के लिए तो आप पैरामाउंट की बुक से करिए, क्योंकि अगर हम पूरे 180 मार्क्स में से देखें तो आपकी ये जो हिंदी पूछी जा रही है ये पूरी 30 नंबर की पूछी जा रही है। तो हिंदी और इंग्लिश का भी अच्छा खासा वेटेज है 30-30 नंबर का, तो आपको इस पर भी बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। इसका भी एक प्रॉपर नोट्स वगैरह रेडी करना है। और जो नोट्स मैंने, जैसे मैंने कहा कि मैं जो रेडी कर रही हूँ, ये मैं इन्हीं बुक को यहाँ पे फॉलो कर रही हूँ। इसके अलावा अगर मैथ्स की बात करें तो मैथ्स यहाँ पे बहुत कंफ्यूज कर रहा है कि मैथ्स में जो टॉपिक दे रखे हैं वो आपके यहाँ पे class first to fifth class के जो आपकी यहाँ पे सी टैट का सिलेबस है उसको फॉलो करके दिया गया है। बट कहीं ना कहीं हम लोगों को मन से ये सच्चाई पता है कि KVS में आपका फर्स्ट टू फिफ्थ कहने के लिए कह ये आपका बोला गया है, बट वहाँ से आएगा नहीं। तो आपको कम से कम सिक्स टू एट्थ क्लास की जो आपकी एन सी ई आर टी है उसके मैथ्स की आपके सारे कॉन्सेप्ट, सारे आपका कंटेंट क्लियर होना चाहिए। इसके अलावा अगर आपका यहाँ तक क्लियर है तो आप नाइन्थ टेंथ की भी किताबें कर लीजिए, क्योंकि अगर आपने सिलेबस की का पीडीएफ देखा होगा तो उसमें बोला गया है जो डिफिकल्टी लेवल पूछा जाएगा आपका स्पेशली सब्जेक्ट कंसर्न का, वो आपका क्लास ट्वेल्थ तक भी जा सकता है। तो देखिए यहाँ पे आपको टेंथ तक का चीज़ों की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। और जो पिछला हमारा सिलेबस था उसमें भी हमारा जो कंटेंट एरिया था वो टेंथ क्लास तक का कवर करते थे। और साथ ही साथ अगर मैं ईवीएस की बात करूँ तो देखिए यहाँ पे थीम दे रखी है हमें ईवीएस की, बट अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं तो ईवीएस की थीम में एक आपको वर्ड मिलेगा फूड, ठीक है जी।
अब मैं मानती हूँ कि ये जो फूड करके है, ये जो आपका भोजन है, ये आपका ईवीएस की किताबों में बहुत अच्छी तरीके से अलग-अलग राज्यों में, अलग-अलग स्टेट में जो फूड खाए जाते हैं उसके बारे में हमें बता रखा है। पर अगर मैं आपसे ये सवाल पूछूं कि क्या ये भोजन करके, जो फूड करके ये टॉपिक है, क्या आपका फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास में मिलेगा, तो आप कहेंगे नहीं। ये आपको साइंस की जो क्लास सिक्स के एनसीईआरटी का चैप्टर वन है, चैप्टर टू है, वो फूड और उसके कंपोनेंट के बारे में। अब देखिए मैं कहना क्या चाह रही हूँ, जो आपकी थीम है ईवीएस की, क्वेश्चन तो वहीं से आएगा, बट उन्हीं थीम से रिलेटेड जो आपके क्लास सिक्स टू एट्थ में, आप ज़्यादा में मत जाइए, क्लास सिक्स टू एट्थ में जो आपके सोशल साइंस जैसे कि ट्रैवल, यात्रा हो गए, जो आपके पानी यानी कि जो वाटर रिसोर्सेस हो गए, इसके अलावा जो आपके साइंस की किताबों के, जैसे कि अब मान लीजिए यहाँ पे अगर आपका, यहाँ पे हम लोगों को सबसे पहला जो थीम है वो है फैमिली एंड फ्रेंड, उसके अंदर प्लांट और एनिमल भी आता है। अब प्लांट और एनिमल में प्लांट का न्यूट्रिशन, एनिमल का न्यूट्रिशन यानी कि डाइजेस्टिव सिस्टम, ये भी तो आपका टॉपिक है। अब देखिए इस टॉपिक को आप ये नहीं कह सकते कि आउट ऑफ सिलेबस है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे सिक्स टू एट के साइंस और एसएसटी को भी साथ में लेते हुए चलना है। और जैसे कि मैंने कहा, जो मैं नोट्स आप लोगों के लिए रेडी कर रही हूँ उसमें मैं इसी तरीके से आपका अप्रोच लगा रही हूँ। जैसे मैंने सिलेबस देखा था मेरे माइंड में ये चीज़ क्लिक हो गई थी कि कहीं ना कहीं यहाँ पे आपका थीम तो लिखा हुआ है, बट ये थीम इतना ही नहीं पूछा जाएगा जो कि क्लास फर्स्ट टू फिफ्थ का है। इसके अंदर आपका सिक्स टू एट्थ का, इनफैक्ट नाइन्थ और टेंथ का भी कंटेंट आएगा, क्योंकि वहाँ पे साफ साफ मेंशन है कि ट्वेल्थ क्लास तक का आपका डिफिकल्टी लेवल जाने वाला है। तो आपको मेनली अभी किस चीज़ों पे फॉलो यहाँ पे फोकस करना है, सबसे पहले तो पैडागॉजी। पैडागॉजी जिसका आपका जो मार्क्स वेटेज है ये 60 मार्क्स का है। इसके अलावा दूसरा आपको फोकस करना है ईवीएस के आपके सिलेबस, जो कि आपको कम से कम एट्थ क्लास तक जाना है, जो कि आपको 20 नंबर यहाँ पे लेके आएगा। डेली आपको कम से कम 8 से 10 क्वेश्चन, या फिर आप चैप्टर वाइज एनसीईआरटी आप तैयार कीजिए मैथ्स के लिए सिक्स टू एट्थ की, यहाँ से शुरू करिए। ये कॉन्सेप्ट स्ट्रांग होंगे तो आपके बेसिक वाले तो अपने आप स्ट्रांग हो जाएंगे। इसके अलावा हिंदी इंग्लिश के 30-30 नंबर के लिए आप तैयार हो जाइए। तो कम से कम आपको अभी शुरुआती दौर में अपने एग्जाम के लिए 60 मार्क्स की आपको पैडागॉजी, 20 नंबर की आपको ईवीएस, 20 नंबर की आपकी मैथ्स और 30-30 नंबर यानी कि 60 मार्क्स की आपकी इंग्लिश और हिंदी यहाँ पे तैयार करनी है। तो इस तरीके से 6 और 6 हो गया आपके 12, 12, 13, 14, 15, 16। तो आपको 160 मार्क्स का आपको कंटेंट यहाँ पे इस तरीके से तैयार करना है। बाकी ये जो आपका 20 नंबर हो गया यानी कि 180 नंबर का पेपर है, इसमें आपका करंट अफेयर, जीएस, आपका कंप्यूटर, वो सारी चीज़ें आ जाएंगी। अगर आप इतना कंटेंट यहाँ पे शुरुआती दौर में इस तरीके से साथ में लेके चलते हैं तो आपको ये चीज़ बहुत ज़्यादा मदद करेगी KVS PRT की प्रिपरेशन में। I hope ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगी हो और इस वीडियो के थ्रू आप लोगों की अप्रोच मिला हो कि आप अपनी तैयारी किस तरीके से कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर जैसे कि मैंने कहा, अब आप में से बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पे KVS PRT के नोट्स का यहाँ पे वेट कर रहे हैं, तो देखिए जैसे कि आपको पता है कि सिलेबस अभी चेंज हुआ है तो इतना जल्दी तो कहीं से भी आपको रिसोर्स यहाँ पे मिलेंगे नहीं, तो हमें भी थोड़ा सा टाइम लग रहा है, थोड़ा सा आप टाइम दीजिए। और साथ ही साथ जैसे कि क्लासेस की रही बात, तो देखिए अभी चैनल पे आप देखेंगे तो सीटेट की मैराथन क्लासेस चल रही है। सीटेट की मैराथन क्लासेस आपकी मिड ऑफ दिसंबर या फिर आपका 20 दिसंबर तक अराउंड यहाँ पे ख़त्म हो जाएगी। इसके बाद KVS की भी आपकी यहाँ पे पर डे, मैं ज़्यादा नहीं कहूँगी, पर 3 से 4 आपकी थियोरी क्लासेस भी आएंगी, जिसमें पैडागॉजी, ईवीएस और मैथ्स में मेजर आपका ये पोर्शन यहाँ पे कवर करूँगी टिल KVS एग्जाम। तो आप लोग मेरे साथ बने रहिए और साथ ही साथ इस तरीके से अपनी तैयारी करिए, घबराने वाली कोई बात नहीं है। सिलेबस जो चेंज हुआ है वो सिर्फ आपके लिए नहीं हुआ, वो सबके लिए चेंज हुआ है। तो अगर आप एक अच्छी स्ट्रैटेजी के साथ सही तरीके से तैयारी करेंगे तो आपकी ये जो तैयारी है आपको अपनी मंजिल तक लेके जाएगी। साथ ही साथ आप मेरे साथ टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ सकते हैं। और देखिए अभी से अगर आप मैसेज करेंगे KVS PRT notes तो अभी आपके रेडी नहीं हुए, अभी आपके लगभग 15 से 20 दिन आपके लगेंगे। 15 से 20 दिन तो मैं ज़्यादा बोल रही हूँ, 10 से 15 दिन आपके लगेंगे। आप टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ जाइए, टेलीग्राम ग्रुप में आपको अपडेट मिल जाएगा जैसे ही नोट्स बनेंगे, और डेमो आपके स्क्रीन में आपको मैंने यहाँ पे शो कर ही दिया है। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.